इनपुट फंक्शन की ये प्रॉपर्टी है कि जब भी ये इनपुट लेता है तो वो स्ट्रिंग फॉर्म में ले रहा होता है, टेक्स्ट फॉर्म में। तो ये यहाँ पर जो सेवन आया, एक्चुअली ये सेवन जो है एक टेक्स्ट है, यूं समझ लीजिए कि ये इस तरीके से है, ठीक है। और फिर ये सेवन जब आईएनटी फंक्शन में आ जाता है तो आईएनटी फंक्शन क्या करता है कि इस टेक्स्ट को कन्वर्ट कर देता है इंटीजर में, ठीक है। अब एक्चुअली हो क्या रहा होगा, ये जो इनपुट है ना, इस नाम का एक, एक फंक्शन या प्रोसीजर बना हुआ है, फंक्शन बना हुआ है इनफैक्ट, और उसका नाम है इनपुट, राइट। और इसके अंदर जो है कमांड्स लिखी हुई है और आखिर के अंदर रिटर्न हो रही है कुछ वैल्यू। वो वैल्यू रिटर्न होके वापस इस जगह पे आ रही है, लेट सपोज वो सेवन बन जाती है। ये सेवन जो टेक्स्ट है ना, वो किसमें चला गया, आईएनटी के फंक्शन में। अब आईएनटी का फंक्शन जो है एक अलग से लिखा हुआ फंक्शन है, उसका नाम आईएनटी है, और वो भी कहीं ना कहीं कमांड्स लिखी हुई है, राइट। ये जो सेवन है, ये सेवन एक्चुअली पास हो गया है इसके वेरिएबल के अंदर। कोई भी वेरिएबल हो सकता है इसके पास एक्स, वो सेवन जो है वो इसके पास एक्स में आ गया है, और ये एक्स जो है फिर आगे इसको प्रोसेस कर रहा है, और उसके बाद क्या हो रहा है, एक वैल्यू रिटर्न हो रही है यहाँ पर, और वो सेवन ही हो रही है, एक्चुअली सेवन ही हो रही है। और ये सेवन क्या है, ये एक इंटीजर है। तो काम कुछ इस तरीके से हो रहा है। मैं जो आपको कॉन्सेप्ट देना चाह रहा हूं वो ये है भाई कि ये जो छोटे-छोटे प्रोग्राम आपको नजर आ रहे हैं सामने, ठीक है, ये भी एक छोटा सा सब प्रोग्राम है, ये भी एक छोटा सा सब प्रोग्राम है, और ये दोनों सब प्रोग्राम्स जो हैं, ये जो मेन प्रोग्राम मैं बना रहा हूँ एक्चुअली, ये तो जाहिर सी बात है मैंने एक लाइन लिख दी है, ये बहुत सारी लाइनें होंगी, पूरा प्रोग्राम होगा। इस मेन प्रोग्राम के ये दोनों फंक्शन भी जो है हिस्सा है, ठीक है। अब हमने एक्स वेरिएबल जो यूज किया है, ये एक्स वेरिएबल जो है वो इस पूरे के पूरे प्रोग्राम के अंदर जो है वो, वो इसकी जो है वो एक वैल्यू है, ठीक है। ये प्रोग्राम, ये एक्स वेरिएबल यहां पर भी काम कर रहा होगा और एक्स वेरिएबल जो है वो यहां पर भी काम कर रहा होगा। ऐसा वेरिएबल जिसकी वैल्यू पूरे प्रोग्राम के अंदर कारामद रहती है, रिटेन रहती है, मौजूद रहती है, that is called global variable.
अच्छा, इसके अलावा ऐसा भी पॉसिबल है कि ये जो छोटा सा प्रोग्राम बने हुए हैं ना आईएनटी का और इनपुट का, इसके अंदर भी कोई फंक्शन जो है वो कोई वेरिएबल यूज कर रहा होगा, इसके अंदर कोई वैल्यू स्टोर कर रहा होगा, ठीक है, जो भी वैल्यू होगी। तो ये जो वेरिएबल जो किसी फंक्शन के अंदर या प्रोसीजर के अंदर यूज होंगे और उसके अंदर ही उसकी वैल्यू खत्म हो जाएगी, they are called local variable. अब हो सकता है a is equal to five यहाँ पर हो और यहाँ पर जो है ए की वैल्यू कुछ और हो, 1.3 लेट सपोज प्रोसेसिंग के दौरान। तो यहाँ पर ये ए जो है वो इस प्रोसीजर या फंक्शन से बिलोंग करता है और यहाँ पर ये ए जो है ये इस प्रोसीजर के फंक्शन से बिलोंग करता है। लेकिन ये जो एक्स है इसकी वैल्यू इस पूरे के पूरे प्रोग्राम के अंदर जो है वो मौजूद रहेगी। तो ऐसा वेरिएबल जो तमाम के तमाम प्रोग्राम के अंदर अपनी वैल्यू और वैल्यू को रखता है, वैल्यू और को मतलब उसकी वैल्यू रहती है थ्रू आउट द प्रोग्राम, वो Global वेरिएबल कहलाता है। और वो वेरिएबल जो किसी फंक्शन के अंदर किसी वक्ती तौर पे हम यूज करते हैं और वो उसी फंक्शन के अंदर मर जाता है, डाई हो जाता है, डेथ हो जाती है उसकी, उसको हम कहते हैं Local वेरिएबल। ये बात क्लियर हो रही है?
जी।
जी वलीद, ये बात क्लियर हो रही है?
सर थोड़ा सा रिपीट, थोड़ा सा रिपीट कर।
मैंने मैंने ये कहा है कि एक ऐसा वेरिएबल, ये पूरा प्रोग्राम है ऊपर से नीचे तक, मैंने इसके दो एक लाइन लिखी है खाली, लेकिन इस एक लाइन को मैंने डिफाइन करने के लिए मैंने बताया है कि ये एक लाइन के अंदर दो फंक्शन यूज हो रहे हैं। आईएनटी का फंक्शन जो है ये एक्चुअली एक छोटा सा प्रोग्राम है जो कहीं लिखा हुआ है पाइथन के अंदर। इसी तरह इनपुट का एक फंक्शन जो है ये भी एक छोटा सा प्रोग्राम है जो लिखा हुआ है पाइथन के अंदर। हमने यहाँ पर मेन प्रोग्राम के अंदर एक्स का वेरिएबल यूज किया है, तो ये एक्स का वेरिएबल जो है इसकी वैल्यू पूरे के पूरे प्रोग्राम में मौजूद रहेगी, चाहे वो फंक्शन हो या फिर ये हो। That is called global variable. लेकिन ये जो छोटे-छोटे दो प्रोग्राम हैं आईएनटी और इनपुट, इनकी जो वैल्यू है, अ, इसमें जो वेरिएबल यूज होंगे उनकी वैल्यू इसी फंक्शन के अंदर अंदर तो कारामद है, लेकिन इससे बाहर उसकी कोई वैल्यू नहीं है। यानी ये जो ए है 1.3 ये इसी फंक्शन के अंदर, इस बाउंड्री के अंदर है। इसी तरीके से ये जो ए है ए फाइव, ये इस, इस बाउंड्री के अंदर है। ये ए अलग है और ये अल-, ए अलग है। इस ए का स्कोप जो है आईएनटी फंक्शन के अंदर है, इस ए का स्कोप जो है सिर्फ इनपुट फंक्शन के अंदर है। लेकिन ये, ये जो एक्स है ये Global वेरिएबल है, इसका स्कोप जो है पूरे के पूरे प्रोग्राम में है। तो मैं ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। बात क्लियर हुई?
हेलो
जी जी हेलो।
जी वलीद।
जी sir.
अच्छा अब देखें इसको हम पढ़ते हैं थोड़ा सा, ये कह क्या रहा है तो मजीद समझ में आएगा। यहां से पढ़ना शुरू करते हैं ताकि कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर। फंक्शन से पढ़ना शुरू करते हैं। आप पढ़िए Waleed. A function is just like,
Uh, <clears throat> functions. A function is just like a procedure, except it always returns a value. Just like a procedure, it is defined once and can be called many times within a program. Just like a procedure, it can be defined with or without parameters.
ठीक है, ये बात तो ये ये
Unlike procedures, function calls are
ये बात तो क्लियर हो गई कि फंक्शंस जो हैं वो प्रोसीजर की तरह ही हैं, जब तक वो फर्क सिर्फ क्या है उसमें कि प्रोसीजर जो है वो रिटर्न नहीं करता, शमास के लिए कह रहा हूं मैं ये, और फंक्शन जो है वो वैल्यू को रिटर्न कर रहा होता है। आगे कंटिन्यू करें।
Unlike procedures, procedures, function calls are not standalone and instead can be made on the right hand side of an expression. इसका क्या मतलब है सर?
इसका मतलब ये है कि जिस तरीके से आपने यहाँ पर x किया है, x is equal to I N T, ठीक है, और इसके अंदर आपने सेवन लिखा, ठीक है, और ये देखें ये इसकी वैल्यू यहाँ पर क्या आएगी, यहाँ सेवन आएगा और ये सेवन इसमें असाइन हो जाएगा। तो ये राइट हैंड साइड है और ये लेफ्ट हैंड साइड है, ठीक है, लेफ्ट हैंड साइड, ठीक है। तो वो ये कह रहा है कि आप इस तरीके से फंक्शंस की में कोई वैल्यू को प्रोसेस करके उसको असाइन कर सकते हैं, अनलाइक प्रोसीजर्स। लेकिन यहाँ पर कोई प्रोसीजर नहीं आएगा क्योंकि इसकी यहाँ पर देखें ये फंक्शन जो है कोई ना कोई वैल्यू लेके आ रहा है, प्रोसीजर कोई वैल्यू लेकर नहीं आता, प्रोसीजर में कोई वैल्यू रिटर्न नहीं होती। तो अगर हम प्रोसीजर लिखेंगे तो वो प्रोसीजर क्या असाइन करेगा एक्स को, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं कर सकता ना। तो प्रोसीजर की वैल्यू असाइन नहीं हो सकती, लेकिन फंक्शन की वैल्यू असाइन हो सकती है, लेकिन हर फंक्शन की वैल्यू असाइन नहीं होगी, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। Unlike procedure, function calls are not standalone and instead can be made on the right hand side of the expression. ये पूरा एक्सप्रेशन है, ठीक है, राइट हैंड साइड के ऊपर फंक्शन है, लेफ्ट हैंड साइड के ऊपर वेरिएबल। आगे
Instead of naming them functions, different terminology is used by some developers. Uh, functions are known as fruitful functions in Python, functions in uh, Visual Basic, methods with returns in Java.
ठीक है।
The keyword return is used as one of the statements in a function to specify the value to be returned.
ji ji.
This is usually the last statement in the function definition. For example, here is a function.
देखिए ये ये वो ये बता रहा है कि जो वो जो रिटर्न करेगा वैल्यू, नॉर्मली फंक्शन के अंदर जो बॉडी ऑफ द फंक्शन होती है, देखें एक तो है हेड, ये हेड है, ये एंड है। जिस तरह फॉर का स्टार्ट होता है और एंड होता है, लूप का स्टार्ट होता है और एंड होता है, इसी तरीके से फंक्शन का भी स्टार्ट होता है जिसको हम हेड कहते हैं और एंड होता है जहां पर फंक्शन एंड खत्म हो रहा होता है, और बीच में जो है बॉडी होती है। तो जो वैल्यू रिटर्न हो रही होती है वो ऑब्वियसली वो वैल्यू होती है जो पूरा फंक्शन प्रोसेस होने के बाद निकलती है, क्योंकि हम इसीलिए उस फंक्शन को यूज कर रहे हैं ताकि वो कोई वैल्यू जो है कैलकुलेट करके लेके आए, राइट। तो नॉर्मली रिटर्न का जो फंक्शन है वो तमाम के तमाम स्टेटमेंट के बाद सबसे आखिर में होता है। इसमें तो कोई भी नहीं है, सिर्फ एक ही है। लेकिन अगर फर्ज करें कोई ऐसा फंक्शन होता है जिससे प्रोसेसिंग की जरूरत होती, तो हो सकता है आठ दस लाइनें होती इस फंक्शन के अंदर, तो ये रिटर्न जो होता वो आखिरी स्टेटमेंट होता। Is that clear? चले आगे।
Because a function returns a value, it can be called by assigning the return value directly into a variable as follows.
जिस तरीके से इसमें दिया हुआ है, देखें my temperature Celsius my temperature. अब ये सेल्सियस जो है वो जो आईएनटी का फंक्शन था वो मैंने नहीं बनाया था, वो लाइब्रेरी फंक्शन था जो मैंने एग्जांपल दी थी ऊपर। लेकिन यहाँ पर ये जो फंक्शन है ये यूजर डिफाइंड फंक्शन है, यूजर डिफाइंड फंक्शन। और ये यूजर डिफाइंड फंक्शन ऊपर बनाने के बाद आपने सेल्सियस माई टेम्परेचर लिखा, माई टेम्परेचर में लेट सपोज 25 है, तो ये 25 कहाँ चला जाएगा, 25 जो है वो टेम्परेचर में चला जाएगा। और उसके बाद कैलकुलेट होने के बाद यहाँ पर एक वैल्यू रिटर्न हो रही है, रिटर्न जो है ये वैल्यू हो रही है, ये वैल्यू यहाँ पर रिटर्न होगी इस जगह पे। और जब ये वैल्यू यहाँ पर रिटर्न हो जाएगी, लेट सपोज यहाँ कैलकुलेट होके 125 आता है, कुछ भी वैल्यू हो सकती है, मुझे पता नहीं है, ऐसी बता रहा हूँ मैं, 125 जो है ना वो फिर इसको असाइन हो जाएगी। बात समझ में आ गई?
Ji ji sir.
चले अब देखिए इसमें क्या हो रहा है, डिफाइन सेल्सियस और ये पूरा का पूरा रिटर्न करेंगे तो यहाँ पर रिटर्न जो है स्टेटमेंट यूज होगा, डिफाइन जो है वो फंक्शन बनाने के लिए यूज होगा, ये हम डिस्कस कर चुके हैं। आगे चलें जी।
Like with a procedure, function call must match the function definition. When a function is defined with parameters, the arguments in the function call should match the parameters in the procedure definition. For IGCSE computer science, the number of parameters used is limited to two.
ठीक है, वो ये कह रहा है कि लेट सपोज अगर आप आईएनटी का फंक्शन यूज कर रहे हैं, ये तो बना बनाया फंक्शन है ना, हमने बनाया नहीं है, तो इस आईएनटी के फंक्शन में क्या आएगा, इसकी रिक्वायरमेंट क्या है? जी
सर एक पैरामीटर।
क्या पैरामीटर है इसकी रिक्वायरमेंट? इसकी रिक्वायरमेंट ये है कि टेक्स्ट जो हो वो एक्चुअली डिजिट्स की फॉर्म में हो, तो आप उसको इंटीजर में कन्वर्ट करने के लिए क्या करते हैं, ये यूज कर लेते हैं, क्योंकि जो आप इनपुट का फंक्शन यूज कर रहे होते हैं उसमें क्या आप इनपुट लेते हैं, एक नंबर इनपुट लेते हैं ना, लेकिन आपको पता है वो नंबर जो है वो टेक्स्ट की फॉर्म में है, हम उसको कैलकुलेशन में यूज नहीं कर सकते, तो इसी वजह से हम आईएनटी का फंक्शन या फ्लोट फंक्शन यूज कर लेते हैं। ऐसे ही होता है ना। तो इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर एक टेक्स्ट होना चाहिए, ठीक है, और वो टेक्स्ट जो है डिजिट्स हों, और फिर वो प्रोसेस होने के बाद उसको वो सिंपल एक नंबर में कन्वर्ट कर देगा, एक इंटीजर में कन्वर्ट कर देगा। बात क्लियर हुई?
जी।
जी चलें। और वो तो वो यही कह रहा है कि ये मैच करना चाहिए, ऐसा नहीं है कि अगर मैं यहाँ पर कुछ भी नंबर लिख दूंगा, फर्ज करें यहाँ पर डेट लिख दूं, यहाँ पर यहाँ पर कोई बूलियन वैल्यू लिख दूं, ठीक है, तो वो इसको एक्सेप्ट कर लेगा। इस फंक्शन की रिक्वायरमेंट ये है कि इसमें जो वैल्यू हम इनपुट कर रहे हैं that should be a string, a text, but text should also be a number. तो वो यहाँ पर ये बता रहा है कि the argument in the function call should match. ये देखें, ये इस वक्त ये फंक्शन कॉल है, मैं इस फंक्शन को कॉल कर रहा हूँ, ये कहते हैं फंक्शन कॉल। ये फंक्शन कॉल के अंदर जो आर्ग्यूमेंट मैं रख रहा हूँ that should match the parameters in the procedure definition. इसका जो पूरा प्रोग्राम बना हुआ होगा, ठीक है, डेफ करके या जो भी प्रोग्राम होगा, उसके अंदर जो पैरामीटर डिफाइन होगा वो उससे मैच करना चाहिए। ये जो है वैल्यू उसमें जाके ट्रांसफर होगी और फिर आगे जाके प्रोसेस, प्रोसेस होगी। तो ये मैच करेगी तो फिर आगे काम चलेगा ना, अगर मैच नहीं करेगी तो फिर काम आगे नहीं बढ़ेगा, एरर आ जाएगा। जी बेटा समझ में आ रहा है आप लोगों के दोनों के?
जी।
जी वलीद आगे।
सर सो बेसिकली उसके अंदर हमें टेक्स्ट में डालना पड़ेगा और फिर आउटपुट जो होगा नंबर्स में इंटीजर्स में आ जाएगा ऑटोमेटिकली।
जी वलीद।
सर।
जी जी
सर फिर अ, हम इससे अवॉइड कैसे कर सकते हैं हम यूजर, क्योंकि यूजर अगर चाहे तो वो तो कोई टेक्स्ट डाल देगा उसके अंदर, like hello hi instead of a number.
वो तो फिर आपने अपनी प्रोग्रामिंग और वैलिडेशन चेक्स के थ्रू यूजर को मजबूर करना है कि वो वहां पर डिजिट्स ही डाले, वो तो एक अलग क्वेश्चन है। देखें, अगर आप बिल्कुल ओपन छोड़ देंगे, ये तो आपकी प्रोग्रामिंग स्टाइल पे डिपेंड करता है ना कि अगर आपने ओपन छोड़ दिया और आपने कोई वैलिडेशन चेक नहीं लगाया तो ये तो आपकी प्रोग्रामिंग फ्लॉ आपका है ना। आपने यूजर के लिए प्रोग्राम ऐसा बनाना है कि वो वहां पर डिजिट्स ही डाले। अगर टेक्स्ट इनपुट लेना है तो आपने यूजर के लिए प्रोग्राम ऐसा बनाना है कि वो टेक्स्ट इनपुट करे। अगर किसी रेंज के अंदर नंबर डालने हैं तो आपने प्रोग्राम ऐसा बनाना है कि सिर्फ रेंज में ही नंबर डले, उससे ना बाहर ना आगे ना पीछे। अगर डेट इनपुट करनी है तो आपने डेट इनपुट करवानी है। ये तो आपकी प्रोग्रामिंग स्किल्स हैं, ठीक है ना। वैसे अगर आप, आपने ओपन छोड़ दिया कि इनपुट, और आपने कहा भाई कि नंबर इनपुट करे, तो अगर वो नंबर के बजाय यूजर जो है वो उल्टा सीधा कोई, कोई तजुर्बे करता है तो वो तो फिर उसकी चॉइस है ना, आपने उसको ओपन छोड़ दिया ना। आप समझे मेरी बात?
जी तो सर फिर हम इसे कैसे फिर वैलिडेट कर सकते हैं?
इसको कर सकते हैं बेटा, वो तो हम इस, वो एक अलग क्वेश्चन हो जाएगा ना। देखें ना, इसका जो ना एस्की कोड होता है, हर एक डिजिट का जो भी आप इनपुट कर रहे हैं ना एस्की कोड होता है। आपने A B C seven input हुआ हुआ है, आप कहते हैं कि इसमें जो ना सारे टेक्स्ट होने चाहिए, कोई भी डिजिट ना आए, तो आप इसमें से हर कैरेक्टर को चेक कर सकते हैं, ठीक है। लेंथ का फंक्शन <coughs> आपके पास अवेलेबल है, आपको पता है मिड का फंक्शन भी अवेलेबल है आपके पास पाइथन में। <coughs> आप हर पोजीशन को चेक कर लें कि ये एस्की कोड जो है ये खास रेंज के अंदर होते हैं, 65 से लेकर 92 तक मेरे ख्याल में कैपिटल लेटर्स का होता है। तो आप उसको चेक कर लें कि ये इसी रेंज के अंदर है एस्की कोड या नहीं है। 7 का एस्की कोड इस रेंज से बाहर हो जाएगा। ये मैं आपको आउट ऑफ, मतलब ये इस वक्त जो हम कर रहे हैं ना इससे आउट है ये, लेकिन मैं सिर्फ आपके सवाल का जवाब दे रहा हूँ। तो एस्की कोड हर डिजिट का होता है, हर टेक्स्ट के अंदर हर कैरेक्टर का होता है, आप उसको पकड़ के चेक कर सकते हैं। चलिए ये किसी और वक्त मैं करके बता दूंगा आपको, अभी आगे चलते हैं ताकि हम टॉपिक कवर कर लें। क्लियर हुआ ये जो मैंने जवाब दिया आपको क्लियर हुआ?
सर हम ऐसा हम ऐसा कर सकते हैं, हम एक फंक्शन क्रिएट कर लें और, और अ, उसके अंदर हम वैल्यू एरर का जो है चीज उससे कह दें अगर वैल्यू एरर है तो रिटर्न फॉल्स कर दे, if no value error then return.
नहीं, बिल, बिल्कुल, वो बिल्कुल कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं कि आपने इसको आ, जो इनपुट लिया है, इनपुट ले रहे हैं आप, उसको किसी फंक्शन में डाल दें, वैलिडेट के नाम से रख दें, और उस वैलिडेट फंक्शन के अंदर आपने किस तरीके से हर कैरेक्टर को चेक करें। आप चाहते हैं कि सिर्फ नंबर इनपुट हो, आप चाहते हैं सिर्फ कैरेक्टर टेक्स्ट अल्फाबेट्स इनपुट हो, अल्फाबेट्स के अंदर आप चाहते हैं सिर्फ स्मॉल अल्फाबेट्स इनपुट हो या कैपिटल अल्फाबेट्स इनपुट हो, वो सब कुछ पॉसिबल है।
ठीक है, वो याद नहीं है मैंने आपको ईमेल का बताया था, ईमेल का एक प्रोग्राम दिया था ना मैंने आपको, उसमें क्या क्या आ सकता है, उसमें कैरेक्टर आ सकते हैं, उसमें एट साइन आ सकता है, उसमें डॉट आ सकता है, तो वो सब चीजें चेक कर रहे थे ना आप। तो इसी तरीके से वो प्रोग्राम उस अप्रोच के जरिए भी आप चेक कर सकते हैं कि इसमें zero one two three four five six seven eight तक तो नहीं है वैल्यू कोई भी। कर सकते हैं ना वलीद? नहीं कर सकता?
जी जी कर सकते हैं।
कर सकते हैं ना, थोड़ी सी इसमें मेहनत करनी पड़ेगी। देखें आइडिया है, आप इसको करके देख लीजिए इस क्लास के बाद, नहीं होगा तो फिर मैं मैं हो सकता है मैं टाइम निकाल के करके दिखा दूंगा आपको। ठीक है, अभी थोड़ा सा हम चलें आगे चलते हैं ताकि हम सिलेबस तो जो है थोड़ा सा आगे बढ़े। जी अब आ जाइए आगे। जी when procedures,
When, when procedures and functions are defined, the first statement in the definition is a header, which contains
ये हम पढ़ चुके हैं। जी जी आगे।
अच्छा, local and global variables. A global variable can be used by any part of a program. Its scope covers the whole program. A local variable can only be used by the part of the program it has been declared in. Its scope is restricted to that part of the program. For example, in this algorithm, uh, variables number one, number two, and answer are declared both locally and globally, whereas number three is only declared.
जी शमास क्लियर हुआ ही है सारा कुछ?
जी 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 हो गया।
ठीक है, वो ये बता रहा है कि ये जो है number one and number two, ये देखें ये प्रोसीजर से बाहर है, ठीक है, और ये तीनों जो है ये प्रोसीजर से बाहर है, तो ये Global Variables हैं, जबकि ये प्रोसीजर जो है इसके अंदर ये यहाँ पर एंड हो रहा है। वलीद आप वापस आ गए, आपकी आवाज गायब हो गई थी।
Yes, sir.
हाँ आपकी आवाज गायब हो गई थी। अच्छा ये देखें, ये इन्होंने एक प्रोग्राम बनाया हुआ है, इसमें डिक्लेयर किए हुए हैं ये वेरिएबल एक दो तीन वेरिएबल, ये इन तीनों तीनों जो इंटीजर है, और ये प्रोसीजर स्टार्ट हो रहा है, प्रोसीजर टेस्ट, और यहाँ पर ये एंड हो रहा है। इस प्रोसीजर के अंदर ये जो वेरिएबल है नंबर थ्री और ये आंसर भी, ये क्या है, ये Local Variables हैं, बिकॉज इनकी जो वैल्यू होगी that will be different than these variables, और ये वेरिएबल्स यहीं पर ही अंदर प्रोसेसिंग में काम आएंगे और अंदर इसकी डेथ हो जाएगी। लेकिन ये जो number one, number two and answer, ये जो वेरिएबल्स हैं ये बाहर तक काम आ रहे हैं। ये देखें, ये देख रहे हैं बाहर यूज हो रहा है, ये नंबर वन, नंबर टू और बाहर यूज हो रहा है, तो इनका स्कोप जो है वो इसके अंदर है। अगर आपसे पूछा जाए और अगर लाइन बना के कहा जाए कि जी आप बताइए कहाँ से लेकर कहाँ तक है, तो जिस तरह मैंने बताया आप भी बता सकते हैं। और जो इनका स्कोप है ये पूरे के पूरे प्रोग्राम के अंदर है। बात को समझ में आई?
जी जी सर।
जी शमास आपकी भी समझ में आ रही?
सर एक दफ़ा दोबारा बता देंगे।
जी शमा वलीद आप रिपीट कीजिए, क्या कह रहे हैं, कहा है मैंने?
जी सर।
मैं ये कह रहा हूँ कि ये जो डिक्लेयर के साथ प्रोसीजर से बाहर जो वेरिएबल्स हैं, ये जो डिक्लेयर हुए हैं ये Global Variables हैं, जिनकी वैल्यू इसके अंदर भी मौजूद है और इससे बाहर भी मौजूद है। लेकिन ये जो लोकल वेरिएबल जो प्रोसीजर के अंदर डिक्लेयर हुए हैं, इनकी वैल्यू सिर्फ और सिर्फ स्कोप जो है वो प्रोसीजर के अंदर ही अंदर है, बाहर इनको कोई नहीं जानता, बाहर इनकी वैल्यू खत्म हो जाएगी। अगर यहाँ पर इस पॉइंट के ऊपर जब प्रोसीजर से बाहर आ रहे हैं, नंबर वन के अंदर सेवनटीन है, तो बाहर जाकर ये सेवनटीन नहीं होगा, नंबर वन कोई वेरिएबल नहीं है बाहर, नोबडी नोज। यहाँ पर आप कैलकुलेशन में यूज नहीं कर सकते कि नंबर वन के अंदर सेवनटीन है, हम उसको कहीं पर यूज कर लें। अब बात समझ में आई?
जी जी आ गई।
चलें आगे चलते हैं, ठीक है। तो अब देखें इसमें हो क्या रहा है, आगे चलते हैं। लाइब्रेरी रूटीन्स, अच्छा लाइब्रेरी रूटीन्स, लाइब्रेरी फंक्शंस, ये जो है तकरीबन तकरीबन जो है वो ये सेम ही है, ठीक है। असल में जावा वगैरह में इंपोर्ट करनी पड़ती है, ये किसी ना किसी फाइल के अंदर होते हैं सारे के सारे फंक्शन, और उस फाइल को आप इंक्लूड करेंगे अपने प्रोग्राम के अंदर तो फिर वो फंक्शन कारामद होंगे। इसी तरीके से सी लैंग्वेज के अंदर भी जितने भी लाइब्रेरी फंक्शंस होते हैं उनको इंक्लूड करना पड़ता है, ठीक है। आईओ की फाइल्स होती है, वो जो है IO dot H header files होती हैं, उनको ऊपर इंक्लूड करेंगे तो फिर आप उन फंक्शंस को यूज कर सकते हैं, अदरवाइज नहीं कर सकते। लेकिन पाइथन के अंदर ऐसा नहीं है, ठीक है। पाइथन में ऐसी कोई कहानी नहीं है, आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अब देखिए इसमें मुख्तलिफ जो जर्नल जिनके जो आपको ये फंक्शन मौजूद होते हैं अक्सर लैंग्वेजेस के अंदर मुख्तलिफ नाम से, उनके सूडो कोड लिखे हुए हैं। जैसे मोड है, मोड किस लिए है? मोड इसलिए है ताकि रिमाइंडर आपको मिल सके। जैसे मोड टेन थ्री, तो ये यहाँ पर क्या वैल्यू में क्या आ जाएगा, इसमें वन इस आ जाएगा, क्योंकि रिमाइंडर क्या है, वन है। डिव टेन थ्री, तो इसमें क्या आएगा, ये क्वोशंट आएगा। क्वोशंट का मतलब क्या है, थ्री थ्री जा नाइन, जो रिमाइंडर है वो नहीं आएगा, यानी ये जो होल नंबर है, ठीक है, वो आ जाएगा, डेसिमल पार्ट नहीं आएगा। राउंड, राउंड का फंक्शन क्या कर रहा है, देखिए राउंड का फंक्शन 6.9732 ये लिया है इसने और टू डेसिमल प्लेसेस तक कर रहा है। तो क्या होगा इसके अंदर, इसके अंदर 6.97 आ जाएगा। अगर थ्री की जगह फाइव होता तो ये सेवन के बजाय एट हो जाता। इसी तरीके से रैंडम क्या करेगा, रैंडम जो क्लॉक चल रही होती है कंप्यूटर के अपने अंदर एक क्लॉक होती है, उसके में नंबर जनरेट हो रहे होते हैं, उसकी हेल्प से कोई एक नंबर जीरो से लेकर वन तक जनरेट कर देगा। यानी लेट सपोज point one two three five ये नंबर। बात क्लियर हो रही है? अब इसको रैंडम नंबर की हमें अक्सर जरूरत होती है, ये जो अक्सर ये हो रहा होता है ना, कुरानदाजी वगैरह कंप्यूटर के जरिए हो रही होती है, तो वहां पर रैंडम फंक्शन ही यूज किया जा रहा होता है। बात समझ में आई भाई?
जी जी आ गया।
जी वलीद।
सर मॉड एंड डिव फिर से कर दें आप एक्सप्लेन।
मॉड जो है वो रिमाइंडर के लिए है, डिव जो है वो क्वोशंट के लिए है। रिमाइंडर का मतलब टेन, अगर आपने मॉड के फंक्शन में टेन, इसमें दो पैरामीटर आ रहे हैं, इसमें भी दो पैरामीटर हैं, टेन कॉमा थ्री इसमें रखा तो ये वन स्टोर कर रहा होगा वैल्यू वन के अंदर, और अगर आपने टेन कॉमा थ्री इसमें रखा तो ये थ्री स्टोर करेगा। क्यों? क्योंकि टेन को जब थ्री से डिवाइड करते हैं तो थ्री पॉइंट क्या आता है, three point three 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 इस तरह से आता है ना, कोई वैल्यू आती है, यही आती है ना
जी।
जी। तो वो जो उसका होल पार्ट होगा ना, वो वो आपको रिजल्ट पे देगा, जो क्वोशंट है वो देगा, रिमाइंडर नहीं देगा।
जी।
बात समझ में ठीक हो गई, आगे चलते हैं।
जी ठीक है सर।
अच्छा जी, अब देखिए इसमें किस तरीके से किया हुआ है। ये टेन परसेंटेज थ्री, परसेंटेज का साइन जो है ना, ये रिमाइंडर के लिए, मॉड के लिए यूज होता है। ठीक है, अगर आप चाहते हैं कि आप रिमाइंडर स्टोर करना चाहते हैं किसी भी, अब ये देखिए यहाँ पर उन्होंने वैल्यू रखी हुई है, ये वेरिएबल भी हो सकते थे, ए परसेंटेज बी, तो ए को जो है वो बी से डिवाइड करेगा और जो रिमाइंडर बच जाएगा वो वैल्यू में स्टोर कर देगा। क्लियर हुई ये बात? इसी तरीके से ए, मैंने कहा है कि ए परसेंटेज बी, ए को बी से डिवाइड करेगा, ए के अंदर जो भी वैल्यू है, बी के अंदर जो भी वैल्यू है, ए को बी से डिवाइड करेगा और उसका रिमाइंडर वैल्यू वन में चला जाएगा।
हाँ, दोबारा बताएंगे।
वैल्यू वन एक वेरिएबल है,
ठीक है।
ठीक है, इसी तरीके से यहाँ पर ten double slash, double slash इसलिए होता है ताकि सिर्फ और सिर्फ क्वोशंट यानी होल नंबर पार्ट रिजल्ट का जो है डिवाइड करके वो स्टोर हो रहा हो या वो उसको आप यूज करना चाहते हैं। तो टेन से टेन जो है थ्री से डिवाइड होगा और उसका जो होल पार्ट होगा यानी खाली थ्री, थ्री इसमें स्टोर हो जाएगा वैल्यू टू में। इसी तरीके से इसकी जगह पे वेरिएबल भी हो सकते हैं, ए डबल स्लैश बी, इसका मतलब क्या हुआ, ए एक हो सकता है इसमें कोई भी नंबर है, बी में कोई भी नंबर है, ए को बी से डिवाइड करेगा और उसका जो होल पार्ट होगा रिजल्ट का वो वैल्यू टू में स्टोर कर देगा। हम्म जी
हाँ ठीक है, ओके।
ठीक हो गया। इसी तरीके से डिव मोड क्या कर रहा है, ten oblique three, the function div mod X Y provides the both answers where the first answer is div and the second answer is mod. इसके
हेलो।
एक मिनट, एक मिनट रुकिएगा। अच्छा ये जो है ना मेरे जहन से निकल गया, इसको जरा आप चेक कीजिएगा, अभी हम चेक करेंगे तो पता चल जाएगा इसका रिजल्ट डिव मोड का, क्योंकि वो ये कह रहा है कि ये दोनों के दोनों स्टोर कर रहा है, इसका मतलब है कि ये टेक्स्ट वेरिएबल है, इसको एज ए टेक्स्ट स्टोर कर रहा होता है, नंबर तो एज ए स्टोर नहीं हो सकता। ठीक है, राउंड फंक्शन क्या कर रहा है, राउंड फंक्शन ये कर रहा है कि आप जो भी दो पैरामीटर है इसके अंदर, जो आप डेसिमल वैल्यू देंगे उसको टू डेसिमल प्लेसेस तक।